हेलो प्रेंट्स मैं रुपेश और आप सभी का स्वागत करता हूँ टेक्नो विंक्स चैनल में अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और बेल प्रोग्रामिंग जो स्टुडेंट्स कर रहे है अभी तो प्रोग्रामिंग के लिए यह आप आएगा तो जिसको C & C++ के प्रोग्राम करना है उसके लिए मैं यह आप बता रहा हूँ जिसका नाम है CXX-Droid यह आप जो है आपको Google Play Store पे मिल जाएगा तो Google Play Store में आप जाके आप स्कुर्ण कर सकते होो और जैसी इंस्टॉल करोगे उसके बाद आपको इसा उपशन दिखा देगा open का उपन करने के बाद अभी यहां पर मैंने libraries अल्री इंस्टॉल है तो libraries अल्रीज इंस्टॉल हो गये आप अगर फर्स्टाइम इसको इंस्टॉल करते हो तो आपको क कोई भी प्रोग्राम यहां पर रन कर सकते हो तो जैसे अभी पैंडेमिक सिचुएशन में सभी जो स्टुडेंट से वह घर पर है तो उसी दोरांज जो टीचर्स अगर कोई आपको आपको अबजिक्ट औरेंटेट प्रोग्रामिंग आप सीख रहे होगे तो उसके लिए आप ऄट में क्या क्या है सबसे पहले अगर आप दिन डॉट्स पर क्लिक करते हो इसके लिए कोई लॉग इन की जरूरात नहीं आप बिना लॉग इन कि यही आह पर प्रोग्राम कर सकते हो अगर आपको premium चाहिए तो premium version आप pay करके भी यहाँ पे लिए सकते हो इसमें terminal view भी है और interpreter भी है तो दोनों है install library जैसे मैंने कहा था कि जैसे आप start कर दोगे तो आप कोई libraries इंस्टॉल करने के लिए एक आएगा तो इसके बाद यह कुछ options हैं यहाँ पर new file open save save as close recent file and upgrade project अगर आप project create करते हो देख folder के अंदर आपके सभी files वापे store हो जाएगे तो यह सब यहाँ पर दिया है यहाँ अगर आप देखोगे इसके बाद देखते हैं कि एक simple program जो c++ में हम रन करके देखते हैं hello world का program जो हम basically देखते हैं स्टार्टिंग में तो इसके लिए मैं यहाँ पर यह सब code हटा देता हूँ ताकि हम हमारा new code यहाँ पर लिख सके तो सबसे पहले होता है हमारा header file इसमें होता है इसमें आप देख सकते हों यहाँ पर वहाँ डिफॉल्ट कीबॉर्ड के कुछ कि सिम्बॉल्स दिखाए दे रहा है कि आयो स्ट्रीम डॉट एच यह जो हीटर फाइल्स होती है वो लाइबरेडी से आपको फाइल्स निकालने के लिए यूज में आती है अगें हैस्ट इंक्ल्यूड कोनियो डॉट एच तो ऐस्ट्रीम डॉट एच जो है आपका वह आपके इन्पूट आउट पूट पूट इसकी रिलेटेड होता है और बाध कोनियो डॉट एच जो है पको आपके जो इंप्ट आउट्पूट आउट्पूट जो वाइल्स होती है जैसे output screen है आपकी उसके ओपर जो भी data जाता है उसके related होता है then यहाँ पर आप void main आप integer main भी लिख सकते हो और यह main function है तो इसके लिए हम देते हैं यहाँ पर bracket उसके बाद opening bracket and enter सबसे पहले हमें क्या करना है एक hello world का example लेना है simple example लेना है उसके लिए मैं सीधे statement प्रिंट करूंगा उसके लिए see out and then जहां पर double quotation में हम hello टेक्नोविंक्स इस तरीके का message हमें प्रिंट करना है तो यह message प्रिंट करने के बाद हम देखते हैं कि क्या होता है इसके आउटपुट शो करने के लिए मैं यहाँ पर गेट्स फॉंक्शन भी ले ले लेता हूँ जो कि आपके कॉन्यों डॉट एच में स्टोर्ड होगा और क्लियर स्क्रीन के लिए एक फांक्शन ले लेते हैं तो इस तरह के से हमारा यह जो प्रोग्राम है यह कोड रेडी हो चुका है इसको हमें क्या करना है सिर्फ रन करके देखना है तो यह आप एक सिंबॉल देख सकते हूं यहाँ पर जो प्ले का तो यह देखो जैसे प्ले के उपर आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको हेलो टेक्नोविंग्स आउट्पूट आजये का दिया आपकी ब्लैक स्क्रीन जोए आउट्पूट स्क्रीन है इस तरीके से आप यहाँ पर कोई भी प्रोग्राम कर सकते हो एंड उसे सिंप्ली रन क हाहाँ सेथोंगलला पर आपका और अपको हाँ इसको सेऒ कर सकते हो ने के लिए अपको आपके फाइल लोकेश्न अलाव करना पड़ेगा है कि इंटर्नल स्टो यज तो यह मैंने create कर दिया है इसके अंदर आप इसको select कर सकते हो and file को भी आप नाम दे सकते हो इस जैसे मैंने दे दिया basic C xx या cpp ठीक है तो यह आप save कर सकते हो तो इस तरीके से save करके अगर आप program को run करते हो तो आपको यह output आ जाएगा तो इसी तरीके से आप अगर मैंने जैसे क्या था premium plan है अगर आप तो इसको use करके आप project बना सकते हो इसके उपर इसका अगर आपको purchase करना है तो for your purchase के लिए 820 rupees once for lifetime excess है premium future का अगर आपको two weeks trial version चाहिए तो 65 rupees per month तो इस तरीके से आपको charges लगेंगे two weeks आपको free रहेगा और उसके बाद monthly 65 rupees कट होगे तो इस तरीके साब premium जो है वो भी ले सकते हो तो कोई जरुरत नहीं अगर आपको simple programming अगर सीखना है तो इसके लिए आप free version के लिए ही आप ले सकते हो और अगर आपको projects बनाना इसके उपर तो आप premium बर्जन ले सकते हो तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए subscribe कीजिए and bell icon प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए latest वीडियो जो भी आएगे उसको आप update कर सकते हो थेंक्यू सो मच